नमस्कार दोस्तों, Study4Goals पर आप सबों का स्वागत है। It's me Ranjit Kumar. You can follow me on Instagram, Twitter and Facebook and ask your any queries related to your upcoming JPSC and JSSC exams. Friends, कुछ निजी कारणों से पिछले कुछ दिनों से डेली करंट अफेयर्स के वीडियोस हमारे चैनल पे नहीं आ पा रहे थे, परंतु अब आपको हमारे चैनल पे रेगुलरली करंट अफेयर्स के वीडियोस मिल जाएंगे, तो बेहिचक आप हमारे साथ बने रहें। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम 10 से 19 अप्रैल के बीच बनने वाले झारखंड के कुछ अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखेंगे। साथ ही फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंत में हाल ही में कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के वजह से कैंसिल हुए JPSC एग्जाम से संबंधित कुछ बातें भी करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, उससे पहले हम देखते हैं इस दौरान बनने वाले झारखंड के कुछ अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, हाल ही में झारखंड के किस वीर शहीद की पत्नी का निधन हो गया है? आपके पास ऑप्शन है अल्बर्ट एक्का, रणधीर वर्मा, जयपाल सिंह मुंडा और बिरसा मुंडा। तो बता दूं फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है अल्बर्ट एक्का की पत्नी बल मदीना एक्का का हाल ही में निधन हो गया है। इस संदर्भ में थोड़ी एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। हाल ही में परमवीर चक्र विजेता लांस नायक शहीद अल्बर्ट एक्का की धर्मपत्नी बल मदीना एक्का का इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। फ्रेंड्स, बात जब अल्बर्ट एक्का से संबंधित हुई है तो आपको अल्बर्ट एक्का से संबंधित कुछ बातें आपको जाननी चाहिए, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी झारखंड के व्यक्तित्व हैं और उनसे संबंधित जानकारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, लांस नायक अल्बर्ट एक्का का जन्म, अ, 1942 में हुआ था और कहाँ पे हुआ था तो जड़ी गुमला, कहीं कहीं जारी भी है तो इससे कंफ्यूज मत होइएगा, जारी गुमला में एक गांव है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। इसके अलावा इनके पिता का नाम जूलियस एक्का था और माता का नाम मरियम एक्का तथा पत्नी का नाम बल मदीना एक्का, जिसे हमने अभी देखा है, और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है, तो इसे ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, अल्बर्ट एक्का संबंधित कुछ और भी बातें आप जानिए। 1962 भारत चीन युद्ध के बाद इन्हें लांस नायक बनाया गया था और 3 दिसंबर 1971 को भारत पाक युद्ध के दौरान ये मातृभूमि के रक्षा में शहीद हुए थे। मरणोपरांत इन्हें भारत सरकार द्वारा परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। और फ्रेंड्स, यह भी जानिए कि झारखंड के ये पहले व्यक्ति हैं जिन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। फ्रेंड्स, हमने ऑलरेडी, आ, शहीद अल्बर्ट एक्का से संबंधित एक खास वीडियो झारखंड के महान व्यक्तित्व सीरीज़ में हमने डिटेल में एक वीडियो बना रखा है, तो यदि आपने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो बेहिचक आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके इस वीडियो को देखिए, आपको अल्बर्ट एक्का से संबंधित ईच एंड एवरीथिंग का जानकारी यहाँ पे मिल जाएगा। फ्रेंड्स, आगे आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में गिरधारी राम गंजू या गोंजू का निधन हो गया है, उनसे संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए, ऑप्शन ए है ये नागपुरी साहित्य जगत के प्रसिद्ध लेखक एवं साहित्यकार थे। दूसरा है इन्हें झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया है और तीसरा ये बेलवादा खूंटी के रहने वाले थे और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो बता दो फ्रेंड्स, गिरिध-, गिरधारी राम गोंझू से संबंधित ये तीनों ऑप्शन सही हैं, यानी ये नागपुरी साहित्य जगत के प्रसिद्ध लेखक थे, इन्हें झारखंड रत्न, झारखंड रत्न से सम्मानित भी किया गया था और ये बेलवादा खूंटी के रहने वाले भी थे। फ्रेंड्स, झारखंड के व्यक्तित्व सीरीज़ में हम गिरिधारी राम गंझू से भी संबंधित संपूर्ण जानकारी ले आएंगे। तो आज के करंट अफेयर्स में जनरली मैं जो खास खास बातें हैं वह मैं बता दे रहा हूँ, आप निश्चिंत रहें। मैं सेपरेट वीडियो इनसे संबंधित एक बहुत जल्द ले आऊँगा, वहाँ पे इनसे संबंधित इनके जो भी साहित्य हैं, नागपुरी साहित्य में जो जो भी इनका कंट्रीब्यूशन है वो सारी डिटेल्स मैं आप तक ले आऊँ। फिलहाल आप इतना ही जानिए जो current affair point of view से इम्पॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, इनसे संबंधित कुछ और बातें जानिए। हाल ही में नागपुरी साहित्य जगत के प्रसिद्ध लेखक व साहित्यकार गिरधारी राम गंझू का आकस्मिक निधन हो गया था। और इनका जन्म की बात करें फ्रेंड, तो इनका जन्म 5 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था और कहाँ पे, तो बेलवादा खूंटी में हुआ था। फ्रेंड्स, इनके अलावे भगवान बिरसा मुंडा भी उली हातू खूंटी के रहने वाले थे। तो इस तरह से चीज़ों को आप कोरिलेट कर ध्यान में रखिए। और ये जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची विश्वविद्यालय के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि ये जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची विश्वविद्यालय के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। फ्रेंड्स, आगे आज का तीसरा प्रश्न है, झारखंड पुलिस के हेलो पुलिस ऐप को पूरे देश में कौन सा स्थान मिला है? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स दूसरा स्थान मिला है, तो इसे ध्यान में रखिए। समय अभाव के कारण मैं आज के वीडियोज़ में सारे डिटेल में एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा हूँ, परंतु कल या परसों के जो वीडियोज़ आएंगे उनमें मैं डिटेल में सारे प्रश्नों का आंसर या डिटेल डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा आज का चौथा प्रश्न है, हाल ही में झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक सदस्य सिमोन मरांडी का निधन हो गया है, इनसे संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए, ये इन्हें सिमोन दा के नाम से भी जाना जाता था। ये दो बार राजमहल सीट से सांसद चुने गए, पांच बार विधायक, ये पांच बार विधायक चुने गए और राज्य मंत्री भी चुने गए। तो और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। सिमोन मरांडी को सिमोन दा के नाम से भी जाना जाता था। ये दो बार राजमहल सीट से सांसद भी चुने गए और ये पांच बार लिट्टीपाड़ा विधानसभा क्षेत्र से विधायक भी चुने गए और यह राज्य राज्य मंत्री भी थे। तो इन सारी बातों को आप ध्यान रखिए। अगेन मैं बोल रहा हूँ, मैं झारखंड के व्यक्तित्व सीरीज में सिमोन मरांडी से भी संबंधित डिटेल वीडियो बहुत जल्द बना दूंगा। फ्रेंड्स, थोड़े एक्सप्लेनेशन देखिए। झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रमुख नेता व पूर्व मंत्री साइमन मरांडी का चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है, तो इसे ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, आगे आज का पांचवा प्रश्न है, मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना 2020 के तहत विदेश में शिक्षा प्राप्त करने के लिए कितने छात्रों को चयनित किया जाएगा? तो ऑप्शन देखिए 10, 20, 30 और 40। तो बता दूं फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है 10। चलिए इससे संबंधित कुछ खास बातें मैं बता दूं। मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना 2020 के तहत अनुसूचित जनजाति, इसे भी ध्यान रखिए, झारखंड के ही रहने वाले लोग नहीं, झारखंड के अनुसूचित जनजातियों के लिए यह योजना का शुरुआत किया गया, जिसमें 10 प्रतिभावान युवाओं को चयनित कर विदेश में शिक्षा प्राप्त करने हेतु भेजा जाएगा। इस संदर्भ में आगे कुछ पॉइंट्स हैं। United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland अवस्थित यूनिवर्सिटी एवं संस्थानों में इन छात्रों का दाखिला करवाया जाएगा। तो यह भी point exam point of view से इंपॉर्टेंट है, तो इसे भी आप ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बहुत कम प्रश्न सम्मिलित किए गए हैं, चूँकि मैं पहले ही बताया समय अभाव के कारण बहुत कम प्रश्न सम्मिलित किए हैं, पर आने वाले करंट अफेयर के वीडियोज़ में नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस ज़्यादा होंगे और यह जो गैप हुआ 9 अप्रैल से लेकर 19 अप्रैल के बीच में, तो इस दौरान के प्रश्नों को भी सम्मिलित कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, हर दिन की तरह हमारे डेली करंट अफेयर के वीडियोज़ में आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे होता है। तो हमने अपने पिछले वीडियो यानी 9 अप्रैल के वीडियो में आपसे एक प्रश्न पूछ रखा था और वह प्रश्न था, पर्यावरण के दृष्टिकोण से राज्य सरकार के द्वारा निम्न में से कौन सा अभियान चलाया जा रहा है। तो आप सबों ने इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दिया है और सही दिया है। आप इसी प्रकार से कमेंट बॉक्स में आंसर किया कीजिए, आपके आंसर करने से हमारा भी मनोबल बढ़ता है और आपका भी रिवीजन होता है। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है शनिवार नो कार अभियान झारखंड सरकार के द्वारा पूरे राज्य में चलाया गया, यानी शनिवार को ज़्यादा से ज़्यादा बाईसाइकिल या पैदल चलने की बात को जोर दिया जा रहा है और इससे संबंधित जागरूकता फैलाया जा रहा है। तो इस बात को आप जानिए, हमने कई बार कर, अपने करंट अफेयर के वीडियो में इसे सम्मिलित कर रखा है। फ्रेंड्स, इसी प्रकार आज भी आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो प्रश्न है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी भाषाओं के लिए यूनेस्को ने अपने कार्यबल में झारखंड के किस युवा का चयन किया है? तो ऑप्शन है अनाबेल बेंजामिन बाड़ा, रितेश लसिम बंग, अनूप उरांव और उपरोक्त तीनों। तो फ्रेंड्स, मैंने इसका भी आंसर अपने डेली करंट अफेयर में बताया है। यदि आपने रेगुलर हमारे डेली करंट अफेयर को फॉलो किया है तो आप बेहिचक इसका आंसर कर पाएंगे। और यह वेरी वेरी आगामी JPSC exam point of view से भी यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा यह पहल यानी डेली करंट अफेयर का पहल अच्छा लगता है तो आप बेहिचक हमारे वीडियोस को लाइक किया कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तथा संबंधियों के साथ इसे शेयर किया कीजिए। इसके अलावा यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप बेहिचक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि हमारे चैनल पे झारखंड में सबसे पहले और one of the best current affairs के वीडियोस हमारे होते हैं, तो आप बेहिचक इसे रेगुलर फॉलो कीजिए। और इसके अलावा अपने मित्रों के साथ शेयर करने वाली बात मैंने बोल रखा है, तो इसे शेयर करने में भी कोई कमी नहीं किया कीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिख रहे WhatsApp number 8986772733 पे आप अपना नाम और आप झारखंड के किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं टेक्स्ट कीजिए, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा जाएगा जहां पे आपको हमारे डेली करंट अफेयर या जितने भी करंट अफेयर्स के जस्ट लाइक पुस्तकें या फिर निधन, इस प्रकार के जितने भी करंट अफेयर के वीडियोस बने हैं उनका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से भी आप हमारे वीडियोस के लिंक्स या पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो के प्रारंभ में हमने कहा था कि JPSC का जो एग्ज़ाम है जो 2 मई को होने वाला था, वह कोरोना पेंडेमिक के वजह से कैंसिल कर दिया गया है। आज ही पिछले ही दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने घोषणा की कि जितने भी झारखंड में एग्ज़ाम होने वाले हैं उन्हें एक दो महीने के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इसे आप दो तरह से ले सकते हैं। कुछ वैसे छात्र जिनकी तैयारी अच्छे से नहीं हो रखा था तो उन्हें एक अच्छा मौका मिल गया है और कोविड नाइन्टीन अभी काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है और इसके बहुत बुरे परिणाम भी आ रहे हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी कैंसिल हुआ है तो ठीक ही है, क्योंकि जान है तो जहान है। पहले ज़रूरी है कि आप खुद को सुरक्षित रखें और कोविड नाइन्टीन से बचें और इसे अपॉर्चुनिटी के रूप में लीजिए। एक महीना एक्स्ट्रा मिला है तो पढ़िए, जो थोड़ी बहुत कमी है उसे पूरा कीजिए और अच्छा मौका है, आप घर पे रह के आराम से पढ़ाई कीजिए, ज़्यादा बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो जो भी इसके अलावा आपका कंट्रोल भी तो नहीं है, यानी हम पढ़ने के सिवा JPSC एग्ज़ाम को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, तो बेहतर हमारे पास एक ही ऑप्शन है पढ़ने का, तो बेहिचक आप पढ़िए। फ्रेंड्स, मैं अपने डेली करंट अफेयर में और भी कुछ बातें करते रहूँगा, आपको गाइड करते रहूँगा, तो आप बेहिचक हमारे साथ बने रहें। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं फिर मिलूँगा नेक्स्ट डे के डेली करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।